Hello everyone, कैसे हैं आप? I hope आप लोग अच्छे होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए फलों की रसभरी खट्टी मीठी टूटी फ्रूटी की रेसिपी लेके आई हूँ। ये बिल्कुल जूसी होता है। व्रत में बहुत ढेर सारे फल आ जाते हैं और ड्राई फ्रूट्स आ जाते हैं, उसका यूज़ नहीं हो पाता, बाद में वो ख़राब हो जाते हैं। इसलिए मैंने सोचा कि इन फलों से मैं खट्टी मीठी टूटी फ्रूटी की रेसिपी बनाती हूँ और आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो फिर बनाना शुरू करते हैं। ये फल हैं, इसमें संतरा, सेब, आम और अगर आपके पास अनानास हो, अमरूद हो, तो इन सबों का आप यूज अपनी इच्छा के अनुसार जो फल आपको अच्छा लगे आप इसमें यूज़ करें। केला का यूज़ ना करें। सारे फलों को मैंने धो के काट लिया है। ये एक सेब है, एक संतरा है, एक अमरूद है और एक आम है। ये दो टुकड़े अनानास हैं और इसमें मैं ये थोड़ी सी ड्राई फ्रूट्स और एक नींबू का यूज़ करूँगी। केले का यूज़ हमें नहीं करना है, केला काला हो जाता है। अगर आपको और भी कोई फल पसंद हो तो उसको आप डाल सकते हैं। तो मैं बनाना शुरू करती हूँ। इसमें मैं हाफ गिलास पानी डालूंगी, हाफ गिलास से थोड़ा कम ही डालना है। अब मैं इसमें 2 टेबलस्पून चीनी डालूंगी। इसे मेल्ट होने तक वेट करूंगी। फ्लेम को स्लो रखूंगी। चीनी मेल्ट हो रहा है। चीनी अच्छी तरह मेल्ट हो गया है। अब मैं इसमें थोड़ी सी नमक डालूंगी। आधा नींबू का रस मैं निचोड़ूंगी। इसको अच्छी तरह मिलाऊंगी। इसमें उबाल आने लगा। अब मैं इसमें ड्राई फ्रूट्स डालूंगी। 2 मिनट तक इसे मैं सौटे कर लूँगी। ये झाग झाग से होने लगे, यानी चीनी तैयार है। अब मैं फ्लेम को बिल्कुल लो कर दूंगी। अब मैं इसमें फलों को एक एक करके डालूंगी, फिर मैं इसे मिक्स करूंगी। अब मैं मैंगो डालूंगी, पाइनएप्पल। फिर मैं इसे मिक्स करूंगी। फ्लेम को मैंने मीडियम कर दिया। अब मैं इसे थोड़ी पका लूँगी। फलों को ज़्यादा पकाना नहीं है। 1 मिनट मैंने इसे पका लिया। अब मैं इसमें एप्पल डालूंगी, फिर ये गुआवा अंगूर, इसको भी मैं डालूंगी। अब मैं इसे अच्छी तरह मिक्स करूंगी। अभी इसे मैं 2-3 मिनट तक पकाऊंगी, जिससे कि इसका थोड़ा पानी सूख जाए। देखिए फ्रूट्स कलरफुल कितने अच्छे लग रहे हैं। इसे मुझे 5 मिनट तक पकाना है। 5 मिनट हो गए हैं। फ्लेम स्लो कर दूंगी। देखिए इसके जूस तैयार हो गए हैं। 2 मिनट में धीमी आंच पे और इसे पका लूँगी। फलों की रसभरी टूटी फ्रूटी बन गई है। अब मैं गैस को बंद करती हूँ और जब ये ठंडा हो जाए तो मैं इसे डिश आउट करूँगी। आप भी बनाइए और मुझे बताइए कि कैसा बना है। ट्राई ज़रूर कीजिएगा। देखिए इसकी रस भरी मैंगो जूस की तरह तैयार है। बहुत ही टेस्टी बनता है और विटामिन से भी भरपूर है, मिनरल से भी भरपूर है। तो आप ज़रूर बनाइए और फलों का सदुपयोग कीजिए, बर्बाद ना कीजिए। टूटी फ्रूटी ठंडा हो गया है। अब मैं इसे चेक करती हूँ। देखिए इतना अच्छा बनके तैयार हुआ है। इसके जूस को देखिए, इतना ही थिक होना चाहिए तभी खाने में अच्छा लगेगा। ये बहुत अच्छा लगता है, इस बिल्कुल फ्रूटी की तरह ये लगता है। आप भी बनाइए और मुझे टेस्ट करके बताइए कि कैसा बना है। तो हम इसको पहले डिश आउट करते हैं। फलों से रस भरी टूटी फ्रूटी बनके तैयार है। आप भी बनाइए और टेस्ट करके बताइए कि कैसा बना है। अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.